shree shivay namastubhyam, जय श्री महाकाल कुबेरेश्वर महादेव की जय। देवउठनी एकादशी के अगले ही दिन, जी हाँ, है प्रदोष तिथि, जी हाँ, और चतुर्मास समाप्ति का दिन भी है। जी हाँ, चतुर्मास जो चार महीने का चल रहा था उसका कल लास्ट डे, आखिरी दिन है। अगर आपने चतुर्मास यानी कि श्रावण, अधिक मास, कार्तिक मास, इन तीनों मास साथ में कुआर का महीना, इन चारों मास के अंदर यानी चारों महीने के अंदर और कोई उपाय भी नहीं कर पाए, कोई दान पुण्य भी नहीं कर पाए तो कोई बात नहीं, कल बहुत विशेष दिन है, चतुर्मास का लास्ट डे है, साथ में प्रदोष तिथि है। तो गुरुजी द्वारा बताए गए कुछ विशेष उपाय है जो आपको कल ही के दिन करना है। जी हाँ, तो चलिए वीडियो शुरुआत करते हैं। स्वागत है moditiofficial चैनल पर। अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और कमेंट में shree shivay namastubhyam हर हर महादेव अवश्य लिखिएगा और कमेंट में बताइएगा किन किन ने तुलसी माता का मंडप बनाकर तो कल तुलसी का विवाह किया है। पहला उपाय, दिल की कोई भी मनोकामना हो जो काफ़ी समय से पूरी नहीं हो रही है, कई उपाय कई प्रयास करके थक चुके हैं, ऐसा कह सकते हैं कि बाबा से विनती करके थक गए हैं कि बाबा सुन लो सुन लो, पर वह मनोकामना अगर आपकी पूरी नहीं हो रही है तो कल का दिन बहुत खास है। कल आपको महादेव पर जल समर्पित नहीं करना है। जी हाँ, बाबा नहीं सुन रहे ना, तो कल बाबा के ऊपर जल समर्पित नहीं करना है। तो करना क्या है उपाय, तो बहुत सरल और सुंदर सा उपाय है। जाना तो पड़ेगा हमें शिवालय, जी हाँ, क्योंकि बाबा ही हमारी बिगड़ी सुधार सकते हैं। तो क्या करना है, एक लोटा जल, जी हाँ, घर के परिंडे यानी मटके का जो स्थान है वहीं से आपको मटके में से ही जल भरना है। एक लोटा जल लेकर जाएंगे हम शिवालय और शिवालय पहुंचकर देखिए जलाधारी में राइट हैंड तरफ कार्तिक गणेश जी का स्थान होता है। जी हाँ, तो पहले गणेश जी के स्थान पर जल समर्पित कीजिए एक, दूसरा आपको कार्तिक भगवान के स्थान पर समर्पित करना है दो, बीच में जो मोटी सी लाइन होती है वो स्थान होता है माँ अशोक सुंदरी का, और तीसरा आपको वहाँ जल समर्पित कर देना है, और चौथा जल आपको समर्पित करना है चौथी बार जहाँ शिवलिंग रखी रहती है माँ पार्वती के हस्त कमल पर, यानी आपको चार जगह जल समर्पित कर देना है एक ही लोटे से। ठीक है, समर्पित कर दिया आपने। अब थोड़ा जल बचा लेना है और उस बचे हुए जल को शिवलिंग पर समर्पित नहीं करना है। जी हाँ, बचे हुए जल को शिवलिंग पर समर्पित नहीं करेंगे। जल जो बचा हुआ है उस बचे हुए जल को शिवालय के आसपास, जी हाँ, शिवालय के आसपास जहाँ बेलपत्री का वृक्ष हो उस बेलपत्री के वृक्ष की जड़ में, जी हाँ, बेलपत्री के वृक्ष की जड़ में पूरा जल फिर आपको समर्पित कर देना है। कोई भी मनोकामना हो, क्या होता है कभी-कभी हमारी मनोकामना महादेव नहीं सुनते या हमारी कोई बात हमारे पिताजी नहीं मानते तो मम्मी से कहते हैं कि मम्मी महा पापा को बोलो ये काम हमारा हो जाए। तो वैसे ही आपको इस बार माँ पार्वती को जल समर्पित करने के बाद बचे हुए जल को फिर बेलपत्री के वृक्ष में समर्पित कर देना है। जी हाँ, यानी आपको बचा हुआ जल शिवलिंग पर समर्पित नहीं करना है, बचा हुआ जल बेलपत्री के वृक्ष में समर्पित करना है। तो माँ पार्वती कहेंगी महादेव से कि बाबा अब इनकी सुन लो, भोलेनाथ अब इनकी सुन लो, ये कामना पूरी कर दो। तो ये विशेष उपाय है जो आपको प्रदोष के दिन यानी कल के दिन करना ही करना है। दूसरा उपाय, जी हाँ, कल दूसरा उपाय जो करना है, यह उपाय है अगर आप किसी नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हो, बार बार इंटरव्यू दे के आते हो, इंटरव्यू में रिजेक्ट हो जाते हो, या फिर सरकारी नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हो, पढ़ाई लिखाई तो कर रहे हो, मेहनत भी कर रहे हो, फिर भी निकल नहीं पा रहे हो, या किसी कार्य में आपको सफलता नहीं मिल पा रही है, बहुत प्रयास कर चुके हो, तो यह विशेष उपाय जो आपको प्रदोष के दिन करना है, यानी कल के दिन करना है और प्रदोष काल के समय यानी 24 नवंबर के दिन करना है। तारीख सुन लीजिएगा, 24 नवंबर को क्या करना है, आपको लेना है एक लोटा जल, जी हाँ एक लोटा जल, थोड़ा सा कच्चा दूध, जी हाँ गाय का दूध कच्चा, और एक लेना है लंबी बाती का घी का दीपक। ठीक है, तीन चीज ले लिया आपने। अब आप जाएंगे बेलपत्री के वृक्ष के पास, जी हाँ, और बेलपत्री की जड़ में सबसे पहले चढ़ाएंगे जल, थोड़ा जल, जल थोड़ा बचा लीजिएगा, फिर चढ़ाएंगे दूध, दूध पूरा चढ़ाइएगा और उस बचे हुए जल को फिर उस दूध के बाद समर्पित कर दीजिएगा। ऐसे आपको जल, दूध, फिर जल समर्पित करना है। और चढ़ाने के बाद जो लंबी बाती का घी का दीपक है उस दीपक को प्रज्वलित कर दीजिए। और प्रज्वलित करते समय आपको आपके दिल की जो भी कामना है वह महादेव से कह देना है। गुरुजी ने कहा है कि बेलपत्री का वृक्ष ऐसा वृक्ष है जिस वृक्ष के अंदर सारे देवी देवता, 33 कोटि देवी देवता, सिद्धियाँ, नवनिधियाँ, सारे देवी देवता, माता पिता, महादेव, माँ पार्वती सब विराजमान रहते हैं। तो वहाँ एक लंबी बाती का घी का दीपक लगा दीजिए और अपने दिल की बात कह दीजिए। पर इस उपाय को आपको करना है प्रदोष के दिन, प्रदोष काल के समय। तीसरा उपाय, गुरुजी ने कहा है अगर दुख की घड़ियां समाप्त नहीं हो रहे हैं, बहुत परेशान से हो गए हो, तो जो प्रदोष के दिन होता है उस दिन गुरुजी ने एक विशेष स्थान बताया, यहाँ केवल स्पर्श ही करना है आपको। जी हाँ, स्पर्श करने से ही महादेव स्वयं नंदी पर विराजमान होकर आपके द्वार आते हैं। जी हाँ, स्वयं नंदी पर बैठेंगे महादेव और आपके द्वार आएंगे। पर यह विशेष उपाय आपको करना है प्रदोष के दिन, प्रदोष काल के समय। और प्रदोष काल के समय नहीं कर पाए, जी हाँ, तो सुबह भी अगर आप शिवालय जाते हैं तब भी आप कर सकते हैं। क्या करना है देखिए, गुरुजी ने एक विशेष स्थान बताया था। आप सभी को गुरुजी ने पहले की कथा में बताया है, गणेश जी का स्थान, कार्तिक भगवान का स्थान पता है, माँ अशोक सुंदरी का स्थान भी आपको पता है, और माँ पार्वती का जहाँ कटी भाग होता है वो स्थान भी आपको पता है जहाँ शिवलिंग रखी रहती है। अब माँ अशोक सुंदरी के ठीक ऊपर और शिवलिंग के बीच में एक खाली स्थान होता है। जी हाँ, यहाँ पर यहाँ पर होता है नवनिधियों का स्थान। जी हाँ, किनका स्थान? नवनिधियों का स्थान होता है। तो यहाँ पर आपको अपने हथेली रखना है, अपना हाथ स्पर्श करना है और आपकी जो भी परेशानी हो, जो भी मनोकामना हो, वह महादेव से आपको कह देना है। जी हाँ, इस विशेष स्थान पर स्पर्श करके जो भी कहते हैं वो मनोकामना बहुत जल्दी पूरी होती है। हो सकता है कि मात्र दो या तीन दिन के अंदर ही बाबा आपकी सुन ले, क्योंकि इस उपाय को करने से महादेव सिर्फ नंदी पर बैठकर आपके द्वारा आएंगे। तो ये विशेष उपाय है, अवश्य कीजिएगा। चौथा उपाय देखिए, यह उपाय गुरुजी ने कहा है आपको केवल एक ही बार करना है और एक ही बार करने से आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। जी हाँ, जरूरी नहीं कि हम सब उपाय कर सके, पर इन जो उपाय बताएं इस वीडियो में, इसमें से कोई अगर कोई एक उपाय भी आप कर लेते हो तो आपकी मनोकामना पूरी हो जाती है। देखिए क्या करना है, अगर आप शिवालय गए हैं, इस उपाय को आप किसी भी दिन भी कर सकते हो ना। अगर आप शिवालय गए हो और शिवालय पर शिवलिंग के ऊपर या जलाधारी में कहीं भी महादेव को कनेर का पुष्प समर्पित हो, काय का पुष्प? कनेर का पुष्प समर्पित हो, आपको दिख गया है कि बाबा पर चढ़ा हुआ पुष्प है कनेर का, तो क्या करना है, उस चढ़े हुए पुष्प से ही करना है इस उपाय को। जी हाँ, चढ़े हुए पुष्प से ही करना। उस पुष्प को उठा लो, उठा लिया और उठाकर आपको चार जगह समर्पित स्पर्श करा के फिर शिवलिंग पर समर्पित करना है। अब वह चार जगह क्या है, सुनते जाइए। पहला गणेश जी के स्थान पर राइट हैंड तरफ जलाधारी में, कार्तिक भगवान के स्थान पर, माँ अशोक सुंदरी के स्थान पर बीच में, तीन जगह हो गया है। चौथा आपको जलाधारी जहाँ ऊपर बंधी रहती है, जी हाँ, जैसे बूंद बूंद जल गिरता है, चौथा वहाँ स्पर्श कराकर फिर आपको पांचवी बार शिवलिंग के ऊपर दिल की जो भी मनोकामना हो आप समर्पित कर दीजिए। पर ध्यान रखें पुष्प पहले से चढ़ा हुआ होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि पुष्प आपने चढ़ा दिया है फिर उपाय कर लिया। पुष्प पहले से चढ़ा हुआ हो कनेर का, कनेर का पुष्प कैसा होता है, येलो कलर का होता है, वीडियो में देख लीजिए। इस प्रकार का पुष्प अगर चढ़ा हुआ हो तो फिर आप ये उपाय कर लीजिएगा। बहुत सुंदर सा उपाय है, सरल उपाय है और जिस भी कामना से करोगे, विवाह, नौकरी, व्यापार, किसी भी मनोकामना से करोगे, मनोकामना आपकी पूरी हो ही जाएगी। तो यह विशेष उपाय है जो आपको देवउठनी एकादशी के अगले दिन यानी प्रदोष के दिन करना है। वीडियो पसंद आए तो और लोगों तक जरूर शेयर कीजिएगा। shree shivay namastubhyam, हर हर महादेव।